नमस्कार, मैं doctor Gopal Lohia, homeopath, acupuncturist and Bach flower therapist. आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि फ्रैक्चर होने के बाद में कौन सी होम्योपैथिक दवाई लेनी चाहिए। वैसे तो फ्रैक्चर ये एक सर्जिकल डिजीज़ है, आपको ये कोई भी हड्डी के डॉक्टर के पास जाके इसे सेट कर लेना चाहिए। एक बार जब ये सेट हो जाता है तो उनकी भी कुछ दवाइयाँ होती है, अंग्रेजी दवाइयाँ, वो भी लेनी चाहिए। लेकिन साथ में आपको कौन सी होम्योपैथिक दवाई आप ले सकते हो ताकि आपका जो हड्डी जुड़ने का स्पीड है वो थोड़ा फास्ट हो जाए और आजू बाजू में जो चारों ओर जो स्वेलिंग हो गया है, जो नर्व डैमेज हो गए, जो लिगामेंट थोड़े डैमेज हो गए, मसल पुल हो गया है, ये सब क्योंकि हड्डी को लगा है तो सिर्फ हड्डी को थोड़े ही लगा है, उसके इर्द गिर्द भी लगा हुआ होता है। तो ऐसे वक्त कौन सी होम्योपैथिक दवाइयाँ लेनी चाहिए ये मैं आपको बता देता हूँ। आप आराम से इंग्लिश दवाई के साथ में इसे ले सकते हो। इसे आपको अगर डर है तो पहले ले लेना है, खाना खाने के पहले, और इंग्लिश दवाइयाँ खाना खाने के बाद में ले सकते हो। यकीन मानिए अब तक भी किसी को कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ है, किसी को कोई रिएक्शंस नहीं हुई, किसी को कोई इंट्रैक्शंस नहीं होती, दोनों दवाई की कोई रिएक्शन नहीं होती। बहुत लोग डर के मारे इसके बेनिफिट मतलब ले नहीं पाते हैं कि नहीं कुछ रिएक्शन हो गया तो रहने दो, जो चल रहा है उसी को चलने दो। तो कभी-कभी हड्डी जुड़ने में अगर समय लग जाता है तो हम लोग चलना फिरना शुरू कर देते हैं और फिर कभी-कभी डिफॉर्मिटी भी आ जाता है या कुछ चीज़ें वहाँ पर परमानेंट रह जाती है। तो पहला मेडिसिन है सिम्फाइटम। सिम्फाइटम मदर टिंचर लेना है, मतलब क्यू जिसके सामने लिखा होता है वो 10-10 बूंद पानी में डाल के लेना है। आप खाने के पहले भी ले सकते हो, खाने के बाद में भी ले सकते हो। तो ये लगातार 3 महीना तक आपको ले लेना है, तो आपके हड्डी रीयूनाइट कर ही देगा, मजबूत भी कर देगा कि जो हड्डी क्रैक जहाँ हुई है वहाँ जो वीकनेस है उसे भी दूर कर देगा वो। दूसरा मेडिसिन है calcarea phos six X, biochemic medicine. ये चार चार गोली दिन में 3 बार लेनी है। ये भी आपको 3 टू 6 मंथ्स कंटिन्यू रखना है। ये ओवरऑल आपका हड्डी की स्ट्रेंथ बढ़ा देगा, पूरे बॉडी में जितनी भी हड्डी है इसकी स्ट्रेंथ धीरे धीरे बढ़ा देगा।
उसके बाद तीन होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं, इसे आप अलग-अलग भी ले सकते हो या एक साथ कॉम्बिनेशन में भी ले सकते हो। अर्निका, रूटा और हाइपेरिकम। अर्निका, रूटा और हाइपेरिकम, ये तीनों दवाइयाँ 30 पावर की। जैसे ही आपको पता चला कि आपका फ्रैक्चर हो गया है, इवन फ्रैक्चर नहीं भी हो, आपको सिर्फ इंजर्ड हुआ हो, लग गया है उधर, ब्लंट इंजरी है, खून नहीं निकला है, अंदर के अंदर खून जमा हो गया, अंदर कुछ तो फट गया है, ऐसे कंडीशन में भी ये तीनों मेडिसिन मिक्स करके आप इसकी चार-चार गोलियाँ चार-चार घंटे से ले सकते हो, या चार-चार बूंद दवाई दिन में तीन बार एक महीना दो महीना तो आराम से ले सकते हो। इससे जो अंदर के इंजर्ड पार्ट है वो धीरे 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 रिपेयर हो जाते हैं और बाद में का जो दर्द या ऐसे कुछ थोड़ा बहुत बच जाता है वो संभावना कम हो जाती है। तो ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है सब के सब। और अगर आपको लेने में कोई कष्ट है, लेने के बाद में कोई तकलीफ़ है तो आप मुझे पूछ सकते हैं, आप अपने डॉक्टर से पूछ सकते हैं, आप ये दवाई लेने के पहले भी अपने डॉक्टर को मिल के पूछ सकते हैं, वो कभी भी ज़्यादा अच्छा होता है। तो आशा करता हूँ ये कुछ ना कुछ इससे आपको फ़ायदा होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे फिट।